Hello my dear students welcome to my channel मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस देख तो लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूलना।
नमस्कार छात्रों छात्रों, आज मैं सेवन्थ क्लास के लिए कुछ और मुझे लगा कि आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न मैं डाल दूँ, प्रश्न के साथ उत्तर भी डाल दिए, क्योंकि परीक्षा फाइनल होने जा रही है सेवन्थ क्लास की तो फिर उसमें कोई प्रश्न मेरे से छूट ना जाए, बस आप लोगों की पूरी तैयारी करवा दूँ। तो आज हैं मिक्स प्रश्नों के उत्तर, महाभारत के भी हैं, व्याकरण है के कुछ डाले हैं और कुछ बसंत के। वीडियो अंत तक देखना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आई हूँ आपकी परीक्षा के लिए। चलो शुरू करते हैं। रहीम के दोहे का मुख्य अभिप्राय क्या है? क्या अभिप्राय है? रहीम ने अपने दोहों में किन बातों को लेकर लिखे हैं? मीन आपको उनसे क्या शिक्षा मिलती है? तो बच्चों, वह नीति की बातें, नीति की बातें हैं रहीम जी के दोहों में। उनका अभिप्राय है नीति की बातें, है ना? आपको शिक्षाप्रद बातें उनसे पता चलती हैं। उन दोहों को पढ़कर, रहीम जी के दोहों को पढ़कर आप, आपको क्या पता चलता है? नीति की बातें, ठीक है। सांचा मीत किसे कहा गया है? सांचा होता है बच्चों सच्चा, सच्चा मीत मीन दोस्त। दोस्त किसे कहा गया है? किससे कहा गया है? तो रहीम जी ने साचा दो, दोस्त, जो सच्चा दोस्त है, जो मित्र है आपका, वो कौन सा है? जो विपत्ति की कसौटी पर खरा उतरने वाला। विपत्ति होता है कोई संकट आ जाए आपको, कोई विपत्ति आ जाए या कोई आपको कुछ चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए कभी ज़िंदगी में, तो उसकी कसौटी पर मीन उस समय आपकी जो मदद करने वाला है वही सच्चा दोस्त होता है। पेड़ अपना फल स्वयं क्यों नहीं खाते हैं? तो छात्रों, आप बता सकते हैं कि पेड़ जो हैं अपना फल स्वयं क्यों नहीं खाते हैं? क्योंकि रहीम जी के दोहों में तो उन्होंने ये कहा है कि परोपकारी होते हैं क्योंकि वे क्योंकि वे परोपकारी होते हैं। ठीक है, परोपकारी मीन दूसरों को देने वाले, दूसरों की सहायता करने वाले, दूसरों के लिए ही, दूसरों की भलाई में ही अपना भला सोचने वाले, तो परोपकारी होते हैं।
मीन पेड़ में जो फल, पेड़ पर जो फल लगे होते हैं, वो हम लोग तो ही खाते हैं, आप भी खाते हैं, है ना? वो पेड़ तो स्वयं नहीं खाता है। तो यही बात रहीम जी ने अपने दोहों में कही है। रहीम मनुष्यों को धरती से क्या सीख देना चाहते हैं? रहीम जी जो हैं, मनुष्यों को धरती से क्या शिक्षा देना चाहते हैं? क्या धरती से से हमें क्या शिक्षा सीखना चाहिए? क्या सीखना चाहिए कि रहीम जी कहते हैं कि मनुष्यों को धरती से सीख देना, सीख लेनी चाहिए, क्योंकि शिक्ष, ये शिक्षा लेनी चाहिए कि जैसे धरती जो होती है ना, पृथ्वी, अर्थ, सर्दी, गर्मी, बरसात सभी ऋतुओं को समान रूप से सहती है, वैसे ही मनुष्यों को भी अपने जीवन में सुख दुख को सहने की क्षमता होनी चाहिए। उसको भी सुख दुख में रोना नहीं चाहिए और स्ट्रोंग होना चाहिए। किस प्रकार स्ट्रोंग होना चाहिए? जैसे ये हमारी धरती धरती जो है उस पर विभिन्न प्रकार के कोई तूफान आ रहे हैं, कोई भूचाल आ रहा है, तो कहीं पर युद्ध हो रहे हैं, कहीं पर कुछ हो रहा है, तो उसमें सहन शक्ति है। तो हमें भी अपनी पृथ्वी जैसा बनना चाहिए, स्ट्रोंग और सहनशील, है ना। रहीम ने कवार के बादलों की तुलना किससे और क्यों की है? ये प्रश्न मैंने आपको तभी डाले हैं क्योंकि किसी भी रूप में आपको परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जरूरी नहीं कि आपके जो NCERT की पुस्तक में है उसी से पाठ से रिलेटेड पाठ में कितने क्वेश्चन बन जाते हैं, वो उसी के हिसाब से मैंने और कोशिश की है कि सेवेंथ क्लास जो है वो मैं पीछे ना रह जाए अच्छे नंबर लाने में, तो इसलिए मैंने एक और वीडियो बना डाला। ठीक है, तो इसका आंसर जानिए। रहीम ने कवार के बादलों की तुलना उन लोगों से की है जो अमीरी से निर्धन, अमीरी से निर्धन हो चुके हैं। मीन जो रिच थे वह पुअर हो गए, और जो पुअर थे वह उन दिनों की बात करते हैं जब वे धनी और सुखी थे। उनकी बातें पूर्णतः कवार के बादलों की खोखली गर्ज जैसी होती हैं। कवार का महीना है, कवार के महीने में क्या होता है कि बादल गरजते हैं, बरसते नहीं हैं, तो उनसे उनकी तुलना की है। कवार बादल गरजते भर गरजते भर हैं और कभी बरसते नहीं हैं। उसी प्रकार धनी लोग निर्धन होकर अपनी अमीरी की बातें करते हैं। जब लोग निर्धन से धनी हो जाते हैं ना, तो वो अपने धनी समय में जब वह रिच हो जाते हैं, तो जब वे गरीब थे उसकी अपनी बातें करते हैं, अमीरी की बातें करते हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको ये मेरी बातें जो हैं मेरे द्वारा समझाई हुई आपको समझ में आ रही होंगी।
तो आप परीक्षा की तैयारी अच्छे से पढ़ कर जाना, ठीक है। अपू का ध्यान किसकी कहानी पर केंद्रित था? अब अपू का पाठ में से तो उसमें जो था अपू लड़का था इस कहानी में, तो उसका जो ध्यान था वह कहाँ पर लगा हुआ था, कहाँ पर सेंटर्ड था, केंद्रित था? सियार और कौवे की कहानी पर। तो उस समय क्या कर रहा था उसका आ, क्लास में वह सियार और कौवे की कहानी के बारे में सोच रहा था। अप्पू के विद्यालय के रास्ते में किसके पेड़ों की शा घनी छांव थी? मीन किस टाइप के पेड़ थे, किसके पेड़ थे? आम के थे, नीम के थे, किसके थे? तो छात्रों, आपू के विद्यालय के रास्ते में नीम के पेड़ थे, ठीक है। कंचे कैसे थे? कंचे कैसे थे? अब आपको ये बताना है कि कंचे कैसे थे। तो कंचे का आकार जो था बड़े आंवले जैसा था। यहाँ प्रश्न पूछ सकता है कि कंचों की तुलना किससे की है? तो किससे की है छात्रों? आंवले से। और वे आकार में कैसे थे? गोल और सफ़ेद थे। उनमें जो लाइनें थी, जो आ, आ, किस कलर की थी? हरी, हरे रंग की लकीरें थी। वह देखने में बहुत सुंदर लग रहे थे। तो यही इसमें कंचे की, कंचे के बारे में बताया है कि कंचे का रंग रूप कैसा था, आकार कैसा था और वह कैसे दिख रहे थे। पांच मुहावरे। अब हम ग्रामर की तरफ चलते हैं। ग्रामर मीन पांच मुहावरे जो हैं कहीं से भी पूछ सकते हैं आपको, चाहे आपकी महाभारत की पुस्तक के हो, चाहे वह बसंत की पुस्तक से हो, कहीं से भी आपको परीक्षा में मुहावरे पूछे जा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पांच मुहावरे और वाक्यों सहित डाल दिए हैं, तो मैं एक बार आपको समझा देती हूँ। जैसे नीचा दिखाना, नीचा दिखाना मीन अपने से छोटा दिखाना किसी को, है ना। दुर्योधन का प्रयास सदैव पांडवों को नीचा दिखाने का रहता था। मीन आप यहाँ पर किसी का करैक्टर का भी नाम ले सकते हैं, अपना भी ले सकते हैं, किसी का भी ले सकते हैं, चाहे ब, आ, आप बसंत में से कोई करैक्टर का नाम लिख दें, कोई कुछ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दुर्योधन का प्रयास जो था सदैव पांडवों को नीचा दिखाने का रहता था। मीन वो उनकी हमेशा क्या आ, उनको हराने की बातें बारे में सोच रहा सोचता रहता, प्लानिंग करता रहता था, नहीं नहीं, है ना, नीचा दिखाने की। तो काम तमाम करना मीन क्या? मार डालना, काम तमाम कर दिया उसने। किसने? भीम ने। दुर्योधन का काम तमाम कर दिया, भीम ने दुर्योधन को मार डाला, इसका ये मतलब है। खलबली मचना, खलबली, अब आपका परीक्षा है तो आपको खलबली मची होगी मन ही मन में कि पता नहीं कौन से प्रश्न आ जाएँगे, कौन से उत्तर आ जाएँगे, कैसा पेपर आएगा, है ना। ये मन में चलता रहता है हमारे, खलबली मची रहती है। तो बे तो अश्वत्थामा के आते ही कौरव सेना में खलबली मच गई। जब अश्वत्थामा आए थे महाभारत तो कौरव की सेना में खलबली मच गई थी, मीन पता नहीं कौन आ गया। दंग रहना, दंग रहना मीन हैरान रह जाना। कभी आपको आपके पापा ने कभी सरप्राइज गिफ्ट लाकर आपको हैरान कर दिया हो, आप दंग रह गए हो उनको देख के, तो उसी प्रकार अभिमन्यु के युद्ध कौशल को देखकर कौरव सेना क्या रह गई, दंग रह गई। नाक में दम करना, घटोत्कच ने अपने प्रहारों से कर्ण की नाक में दम कर दिया। मीन किसने? घटोत्कच ने अपने जो प्रहार किया उसने ऐसे प्रहार किए कि कर्ण के नाक में दम कर दिया। या फिर पुलिस ने पुलिस के नाक में दम कर दिया है किसने? चोरों ने, है ना। शहर में इतने चोर हो गए हैं कि पुलिस की नाक में दम कर रखा है। कोई भी आप अपने मन से सेंटेंस बना सकते हैं। तो यहाँ पर कंचा कहानी के लेखक का ना, नाम भी बता पूछ सकते हैं। कहानी जो कंचा कहानी जो है वो किसने लिखी है, कौन है उनके लेखक? तो छात्रों कंचा कहानी के लेखक हैं टी पद्मनाभन, पद्यम पद्म नाभन, टी पद्मनाभन, आधा ध म, है ना, नाभन, पद्मनाभन, ऐसे बोल सकते हैं आप। महाभारत के कुछ व्यक्तियों के दूसरे नाम दिए गए हैं, मीन उनको किसी और नाम से भी बुलाया जाता है महाभारत में। तो उन कुछ व्यक्तियों के नाम मैं आपको बता देती हूँ कि उनको क्या किस किस नाम से पुकारते हैं। पृथा, पृथा कौन थी? कुंती का नाम था पृथा। छात्रों कुंती का नाम क्या था? पृथा। या पृथा का कौन थी? कुंती। ठीक है। राधे, राधे की रांघे, राधे किसको बोले थे? कर्ण को। कर्ण के, कर्ण का दूसरा नाम क्या था? रा, राधे। वासुदेव, वासुदेव किसको बोलते हैं? ये तो सबको पता है, श्री कृष्ण को बोलते हैं। श्री कृष्ण को और भी कई नाम हैं। वासुदेव है ना, गौओं को चराने वाला, ग्वाला है। गांगे, गांगे जो गंगा का पुत्र, गंगा का पुत्र आपको पता है कौन है? देवव्रत या भीष्म, उसको देवव्रत भी बोलते हैं, भीष्म भी बोलते हैं। गांगे किसको बोलते हैं? देवव्रत को, भीष्म को। सैरंध्री, सैरंध्री किसका नाम था? द्रौपदी का। द्रौपदी को और क्या ना, किस नाम से बुलाते हैं? सैरंध्री।
और युधिष्ठिर का कंक कंक के नाम से फ़ेमस थे ना राजा विराट के महल में। किस नाम से युधिष्ठिर काम करते थे? कंक के नाम से। तो गंगा ने शांतनु से कहा, राजन, क्या आप अपना वचन भूल गए? ऐसे आपसे पूछ भी सकते हैं पंक्तियाँ देकर, तुम्हारे विचार से शांतनु ने गंगा को क्या वचन दिया होगा? क्या वचन दिया होगा गंगा गंगा ने आपके विचार से? तो हमारे विचार से तो शांतनु ने गंगा को ये वचन दिया होगा कि वह उनसे पुत्र पाने की कामना नहीं करेंगे और वह उसके किसी भी कार्य में हस्तक्षेप नहीं करेंगे और कोई प्रश्न भी नहीं पूछेंगे। यही किया होगा ना, तभी तो उस जैसे ही गंगा गंग शांतनु ने उनको रोका था तो वैसे ही गंगा घर छोड़कर चली गई थी। हम इसी बात से अनुमान लगा लेंगे कि यही कहा होगा, है ना। मायावी सरोवर कैसा था? अब जो मायावी सरोवर था एक, तो वो कैसा था? मीन मायावी सरोवर जो था यक्ष के अधीन था। किसके अधीन था? यक्ष के अधीन था और विषैले जल से भरा हुआ था। विषैला मीन विष विष से, जहर से भरा हुआ था। जहर भरा जल था उसका, उस मायावी सरोवर का, तो वह उससे भरा हुआ था और यक्ष वहाँ पर रहता था। मीन उसके कब्जे में था, अधीन था। तुम्हारे विचार से महाभारत के युद्ध को कौन रोक सकता था? कौन रोक सकता था तुम्हारे विचार से महाभारत के युद्ध को? सोचो जरा और कैसे रोक सकते थे? तो ये तो हम उत्तर पढ़कर ही जानते हैं। हमारे विचार से महाभारत के युद्ध को पितामह भीष्म और आचार्य द्रोण रुकवा सकते थे, क्योंकि ये बड़े थे ना यहाँ, वहाँ पर सेना में आचार्य द्रोण और भीष्म जो थे बड़े थे, और बड़े लोग ही तो घर के झगड़ों को निपटा सकते हैं ना। तो उसी हिसाब से महाभारत में भी आचार्य द्रोण और भीष्म पितामह जो थे वे युद्ध रुकवा सकते थे, क्योंकि यदि पितामह भीष्म और आचार्य द्रोण दुर्योधन के अन्याय का समर्थन नहीं करते, मीन दुर्योधन की बातों का समर्थन नहीं करते ना, वो उसका पक्ष नहीं लेते, तो कृपाचार्य और अश्वत्थामा भी उसका साथ नहीं देते, तब कौरव कमजोर पड़ सकते, पड़ जाते। और इन लोगों के अनुपस्थिति में, अबसेंट में, मीन अनुपस्थिति मीन अबसेंट, अबसेंट में दुर्योधन युद्ध करने में समर्थ नहीं हो पाता, मीन वो अकेला युद्ध नहीं कर सकता था, दुर्योधन पांडवों का सामना नहीं कर सकता था, क्योंकि पांडव बहुत शक्तिशाली थे और दुर्योधन तो कुछ भी नहीं था उसके आगे। ये तो सारे गुरुओं के कारण ही युद्ध हुआ। मीन जीत जीत या हार तो किसी के अब प्रश्न है कुछ। एक मैंने सोचा कि विशेषण की परिभाषा डाल दूँ, विशेषण से रिलेटेड भी आपकी बुक में जो हैं प्रश्न बनते हैं। तो पहले मैंने ये एक विशेष परिभाषा डाल दी है, आप इसको समझ लेना और कुछ इसके भेद डाल दिए गए हैं। और पूरा जो ग्रामर का विशेषण का टॉपिक है वो ग्रामर वाले मैंने वीडियो बना रखा है, बनाया है, उसमें डाल दूँगी। सर्वनाम का डाला है, शायद विशेषण का तो अभी देख, देखती हूँ। तो सारे भेदों का वर्णन कर दूँगी, है ना? विशेषण की परिभाषा बस छात्रों, ये तो आप सेकंड थर्ड क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, क्योंकि आ, अब तक आपको नॉलेज हो गया होगा, परंतु नॉलेज तो कभी भी नहीं होता है, क्योंकि किसी भी तरीके से ये तो सिर्फ सिंपल परिभाषा है, परंतु प्रश्न जो हैं परीक्षा में अलग अलग टाइप से बनते हैं, उसके हिसाब से मैंने वो वीडियो बनाऊंगी, तो आप उसको अवश्य देख लेना। विशेषण वे शब्द होते हैं जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। संज्ञा शब्द भी आपको पता होगा, सभी नामों को हम क्या बोलते हैं? संज्ञा। जो जितने भी संसार में नाम हैं वो क्या है? संज्ञा। और उन नामों को ना लेकर हम ये वे करके बुलाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? सर्वनाम, नाउन और प्रोनाउन, है ना। तो ये तो आप जानते ही हैं। आशा करती हूँ कि आपको ये पसंद आ रहा होगा। तो विशेषण विकारी शब्द होते हैं। विकारी अब बच्चों, विकारी शब्द वह होते हैं जिसमें परिवर्तन हो जाता है, जिन शब्दों में परिवर्तन हो जाता है, बदल जाते हैं, मीन उनमें परिवर्तन किया जा सकता है, और उन्हें सार्थक शब्दों के आठ भेदों में से एक माना जाता है। अब विशेषण विकारी शब्दों के सार्थक भेदों के कितने भेद हैं? आठ। तो आठ भेदों में से इसको एक माना जाता है विकारी शब्दों को। जैसे बड़ा, काला, लंबा, दयालु, भारी, सुंदर, कायर, टेढ़ा मेढ़ा, एक, दो, वीर पुरुष, गोरा, अच्छा, बुरा, मीठा, खट्टा आदि विशेषण शब्दों के कुछ उदाहरण हैं। ये तो सारे उदाहरण हैं, परंतु जब हम एक एक भेद का एक्सप्लेन करेंगे तब हमें अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि ये सभी भेदों का मिक्स है, शब्द हैं ये। तो हमारे विशेषण के कितने भेद होते हैं? पांच भेद होते हैं, चार भेद होते हैं, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण। विशेषण के कितने भेद हैं? चार।
कौन कौन से? गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक, सर्वनामिक या संकेतवाचक। अब इन सभी भेदों का पूरा पूरा वर्णन और इनके कुछ उदाहरण मैं अलग से वीडियो ग्रामर के टॉपिक में डाल चुकी हूँ। या नहीं डाला होगा तो मैं देखूँगी तो डाल दूँगी और आप उसको वहाँ पर जाकर देख लेना। एमसीक्यू प्रश्न भी डाल दूँगी उसके ग्रामर के कैसे बनते हैं। आपके आने वाली आगे परीक्षाओं में अलग अलग तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं बच्चों, तो आपने अपने भविष्य के लिए तैयारी करनी है वर्तमान के साथ, उसको गंवाना नहीं है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।
प्यारे बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। लाइक और शेयर भी ज़रूर कर देना।